दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बजट के अंदर युवाओं के लिए 10 बड़ी घोषणाओं के बारे में। युवाओं के लिए CM YOGI का कहना है कि ये बेस्ट बजट है, तो वहीं दूसरी तरफ युवाओं के अंदर आक्रोश है। KVS शिक्षक भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया गया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो गया है। पीसीएस के अंदर वैकल्पिक विषय को खत्म करते हुए संबंध में नया नोटिस जारी हो गया है। ये BESIK SHIKSHA ADHIKARI और डाइट प्रवक्ता भर्ती के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम बात करने वाले हैं BIHAR D.EL.ED की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। ये आपको स्टडी गाइड देखने के लिए मिलती है, जो कि 18 जनवरी 2023 के नोटिफिकेशन को ध्यान में रखकर बनाई गई है। 3000 से ज़्यादा क्वेश्चन, इसके अलावा 2 सॉल्व पेपर इस बुक में आपको मिलते हैं। BIHAR D.EL.ED में पूछे गए सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, साथ ही इसके अलावा मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी। ये स्टडी गाइड आप सभी के लिए सबसे बेस्ट है अगर आप BIHAR D.EL.ED exam crack करना चाहते हैं तो, क्योंकि इसमें सभी तथ्यों को और सभी पॉइंट को ध्यान रखा गया है जो कि आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें आपको थ्योरी के साथ साथ मिलते हैं परीक्षा में आने वाले मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। सभी क्वेश्चन की उत्तरमाला के साथ साथ आप सभी को मिलते हैं व्याख्यात्मक उत्तर, जिससे कि आपके क्वेश्चन गलत ना हो। BIHAR D.EL.ED की स्टडी गाइड के साथ चक्षु प्रकाशन का आता है BIHAR D.EL.ED का प्रैक्टिस सेट, इसको भी आप यहां से परचेस कर सकते हैं। इन दोनों के लिंक मैंने आपको वीडियो की DESCRIPTION में दे दिए हैं। AMAZON या FLIPKART से या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से जाकर भी आप ले सकते हैं। लिंक वीडियो की DESCRIPTION में है। असल में जब किसी सरकार के माध्यम से बजट जारी किया जाता है तो युवाओं की उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें होती हैं, क्योंकि वर्तमान में बहुत कम ऐसी सरकारें हैं जो युवाओं को लेकर फैसले लेती हैं। लेकिन कुछ सालों से ऐसा देखने के लिए मिला है पड़ोसी राज्यों के अंदर, जहां पे युवाओं को ध्यान में रखकर बजट बनाए जाते हैं और घोषणाएं भी की जाती हैं। हाल ही में राजस्थान सरकार का एग्जाम्पल हम दे सकते हैं। उन्होंने कहा था कि हम 1 लाख नई भर्तियाँ और करेंगे, जिसको लेकर मैंने आप सभी को वीडियो बनाकर जानकारी भी दी थी। तो उसी को लेकर अगर बात की जाए तो यहाँ पे CM YOGI के माध्यम से कहना है कि बजट में युवाओं के लिए, किसानों के लिए खास ख्याल रखा गया है। यहाँ पे उनके माध्यम से दिया गया बयान देखने के लिए मिलेगा कि यह बजट प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण के अनुरूप प्रदेश के गांव, गरीब, किसान व नौजवान, जिनको हम युवा कहते हैं, उन सभी को ध्यान में रखकर बनाया गया है और हर तबके के हितों की पूर्ति करने वाला बजट है। मतलब उनका कहना यह है कि ये बजट पूरे तरीके से बेस्ट है, इसमें कोई कमी देखने के लिए नहीं मिलती है। लेकिन अगर बात की जाए युवाओं के दृष्टिकोण की तो उनका कहना है कि बजट पूरे तरीके से बेकार है, जीरो दस में से जीरो नंबर देने लायक भी नहीं है। मतलब पूरे तरीके से शून्य से शून्य से लेकर शून्य तक ही खत्म हो जाता है ये बजट, ऐसा कहना है युवाओं का। अगर हम बात करें युवाओं के लिए इसमें क्या है तो उसको लेकर 10 बड़ी घोषणा यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। मैं इनको लेकर ना समर्थन करता हूँ ना अपनी तरफ से कुछ कहता हूँ, जो जानकारी वही आप सभी को देता हूँ।
लिखा हुआ है कि पाँच साल में दो करोड़ छात्र छात्राओं को टैबलेट दिए जाएंगे, जिसकी जानकारी मैंने कल भी आप सभी को दी थी। स्टार्टअप नीति के तहत अगर बात की जाए 2020 के तहत कृषि, चिकित्सा, ऊर्जा, खादी, शिक्षा, पर्यटन में स्टार्टअप को बढ़ावा दिया जाएगा। ग्रामीण क्षेत्रों में युवाओं को यहाँ से अगर बात की जाए एग्री टेक स्टार्टअप्स के संबंध में 20 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इसी तरीके से और भी अलग-अलग मुद्दे होंगे। यहाँ पे होगा क्या, मैं आप सभी को आसान भाषा में बता दूं कि सरकार के माध्यम से अलग-अलग मुद्दों में निवेश किया जाएगा और निवेश से पैदा होने वाला जो रोजगार होगा, जिसको आप नौकरी तो नहीं कह सकते लेकिन रोजगार ही कह सकते हैं, वो आप सभी को मिलेगा। और उसके माध्यम से यहाँ पे आपको अलग-अलग विभागों के अंदर ट्रेनिंग दी जाएगी। जैसे कि लिखा हुआ है कि सत्रह सौ किसान पाठशालाएँ खोली जाएंगी, यहाँ किसानों की तकनीकी ट्रेनिंग दी जाएगी। तो कहने का तात्पर्य ये है कि इसके अंदर कोई भर्ती या विज्ञापन के संबंध में जानकारी नहीं होगी, किसी रोजगार से जोड़ने या फिर आपको लोन दिए जाने संबंधी जानकारी देखने के लिए मिलेगी। और इसी बजट को योगी सरकार कहती है कि बेस्ट बजट है। आप सभी की राय क्या है वो तो कमेंट में आप सभी दे ही देंगे। लेकिन इस बजट को लेकर जो युवाओं के अंदर उम्मीदें थीं, कहीं ना कहीं उन उम्मीदों को एक झटका तो लगा है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है। अगर आप सभी BESIK SHIKSHA ADHIKARI या फिर डाइट प्रवक्ता या फिर यूपीपीसीएस के अंदर आने वाली किसी भी पद के लिए नौकरी पाने की उम्मीद लगाकर बैठे हैं तो आप सभी को यहाँ से एक अच्छी खबर देखने के लिए मिलने वाली है। अच्छी खबर यह है कि वैकल्पिक विषय को ख़त्म कर दिया गया है। यूपीपीसीएस के अंदर कैबिनेट के माध्यम से वैकल्पिक विषय को ख़त्म करने संबंधित जानकारी आज सभी के समाच आज सुबह के सभी समाचार पत्रों के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगी। लिखा हुआ है कि पीसीएस की मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय की अनिवार्यता खत्म। नीचे जानकारी देखने के लिए मिलेगी राज्य सरकार ने सम्मिलित राज्य प्रवर शिक्षा अधीनस्थ सेवा की जो मुख्य परीक्षा के संबंध में वैकल्पिक विषय को लेकर अनिवार्यता खत्म कर दी है। इसके स्थान पर उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए सामान्य ज्ञान के दो प्रश्न पत्र जोड़े गए हैं। मतलब आप सभी का उत्तर प्रदेश विशेष देखने के लिए मिलेगा। अब जो उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी होंगे उनको अपने प्रदेश की पूरी जानकारी रखनी पड़ेगी, हालांकि पहले भी रखते थे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता के अंदर बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है। इसके लिए कार्मिक विभाग के प्रस्ताव सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा व परीक्षा योजना के पाठ्यक्रम में संशोधन संबंधी प्रस्ताव पास कर दिया गया है। इसके बाद में जो विवाद है वो अलग से ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि स्केलिंग को लेकर काफ़ी समय से जो विवाद है वो चल रहा था। इससे फ़ायदा ये होगा कि आप सभी BESIK SHIKSHA ADHIKARI, इसके अलावा डाइट प्रवक्ता के लिए और भी सुगम आप सभी को भर्तियां देखने के लिए मिलेंगी। अगर आपका टारगेट है तो पीसीएस को लेकर अपनी तैयारी करते रहें। बहुत जल्द आप सभी के सामने विज्ञापन जारी होने वाला है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अपनी अंतिम अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है केवीएस की तेरह हज़ार पदों पर निकाली गई शिक्षक भर्ती विज्ञापन के संबंध में। इस, इसकी जो परीक्षा है वो रद्द कर दी गई है। आप सभी जानते हैं कि केवीएस केंद्रीय विद्यालय संगठन के माध्यम से तेरह हज़ार पदों के लिए अलग अलग भर्ती निकाली गई थी, जिसके अंदर आपको टीजीटी भी देखने के लिए मिली थी, पीजीटी भी थी और पीआरटी भी थी। इसके अलावा कुछ टेक्निकल और इसके अलावा जो नॉन टीचिंग पोस्ट हम कहते हैं वो भी आप सभी को देखने के लिए मिली थी। इसमें से अगर बात की जाए शिक्षक भर्ती परीक्षा के संबंध में, ऑफिशियल नोटिस जारी करते हुए उन्होंने परीक्षा को रद्द कर दिया है। साथ ही दोबारा से आयोजित करने के संबंध में री एग्ज़ाम डेट भी यहाँ से घोषित कर दी गई है और इसके बारे में जानकारी आप सभी को केंद्रीय विद्यालय संगठन की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। लिखा हुआ है कि बाईस दो दो हज़ार तेईस और उसी के ऊपर आप सभी के सामने उनके ईमेल और वेबसाइट के बारे में जानकारी लिखी हुई है। आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगा कि सूचना निम्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की गई प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक, मतलब कि टीजीटी शिक्षक की जो आप सभी कंप्यूटर आधारित परीक्षा थी उसको यहाँ से कहीं ना कहीं निरस्त की जाती है, मतलब ये परीक्षा रद्द कर दी जाती है। इस परीक्षा को रद्द करने की जो संबंधित जानकारी है वो उन्होंने नीचे भी दे रखी है, जैसे कि आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। मैंने आप सभी को बताया भी था कि पटना बिहार के अंदर एक बड़ी धांधली भ्रष्टाचार देखने के लिए मिला है और उन्होंने इस मुद्दे को लेकर रिपोर्ट भी मांगी है कि भाई किस किस सेंटर के ऊपर कितना घोटाला हुआ है, कितना भ्रष्टाचार हुआ है। और उसके आधार पर उन्होंने यहाँ से अगर बात की जाए informative tech computer education Pataliputra house number ये फलाना ढिमकाना, और उसी के आधार पर नीचे पटना बिहार कॉलोनी जो संबंधित आप सभी का परीक्षा केंद्र था उसको रद्द कर दिया गया है। इसी तरीके से अगर बात की जाए यहाँ पे आप सभी के सामने ये भी देखने के लिए मिलेगा जो कि पंजाब का है, अमृतसर से संबंधित, इसको भी यहाँ पे रद्द कर दिया गया है। इसके संबंध में नीचे जानकारी दी गई है कि यह परीक्षा दोबारा से आयोजित करवाई जाएगी एक मार्च 2023 को, मतलब इस परीक्षा को रद्द करते हुए इस परीक्षा का दोबारा से आयोजन एक मार्च 2023 को करवाया जाएगा। तो ऐसे अभ्यर्थी जो KVS की टीजीटी और पीआरटी परीक्षा या किसी परीक्षा को दे रहे हैं, इसका ध्यान रखें कि आपकी परीक्षा कभी भी रद्द की जा सकती है और दोबारा से आयोजित की जाएंगी। ऐसा ना हो कि आप एक बार परीक्षा देकर हॉलीडे मनाने चले जाएं। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.